चलो आस्क SBT के इस एपिसोड में एक क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के क्वेश्चन का जवाब देने की कोशिश करता हूँ। क्लास ट्वेल्थ के ये स्टूडेंट, उनका कहना है कि इलेवेंथ में कुछ चैप्टर्स उन्होंने बहुत अच्छे से प्रिपेयर किया, पर कुछ चैप्टर्स बाद के खास करके जैसे कि वेव मोशन, थर्मोडायनामिक्स, इस तरह के चैप्टर्स उनके अच्छे से प्रिपेयर नहीं हो पाए। इनके पास कोचिंग का मटेरियल, बहुत सारी बुक्स, इन्होंने लिखा है कि मेरे पास काफ़ी प्रकार के मटेरियल हैं और मेरी समस्या ये है कि बेसिकली कंसंट्रेशन लैप्स, कई बार कंसंट्रेशन मैं खो देता हूँ और फिर मेरी परफॉर्मेंस सफ़र करती है, तो मुझे क्या करना चाहिए। तो इनके बातों से जो मुझे समझ में आ रहा है कि दो बातें हैं। एक तो इलेवेंथ के काफ़ी कुछ अगर बैकलॉग हैं, ऐसा फील होता है कि बहुत अच्छे से प्रिपेयर नहीं हुआ है इलेवेंथ, तो उसके लिए क्या करें। और दूसरा, आ, मेरे पास है तो बहुत सारे मटेरियल, मैं कोशिश भी करता हूँ, पर कंसंट्रेशन लैप्स, कंसंट्रेशन उस प्रकार का नहीं हो पाता, शायद पढ़ाई के समय या एग्ज़ाम के समय, तो उसके लिए क्या करूँ। <clears throat> तो देखो भाई, सबसे पहली बात कि इलेवेंथ का बैकलॉग एक बड़ा ही कॉमन इशू है। इलेवेंथ का सिलेबस, चूँकि टेंथ के बाद जब आप इलेवेंथ में आते हो तो एक बड़ा ही गैप है पढ़ाई लिखाई के स्तर में, तो बच्चे उससे एडजस्ट करते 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 थोड़ा इलेवेंथ का समय निकल जाता है मैक्सिमम लोगों के लिए, और थोड़ा बैकलॉग बन ही जाता है। कोई बात नहीं, उसको हम धीरे धीरे करके क्लास ट्वेल्थ में पूरा कर सकते हैं। इट इज़ गुड कि आपने आइडेंटिफाई कर रखा है कि मेरे बैकलॉग इन इन जगहों पे हैं, तो उनको आपको सबसे पहले मेंटली अपने टाइम को खुद असेस करना पड़ेगा, किसी और के सजेशन पे मत जाइए। आपको अपने ट्वेल्थ की पढ़ाई भी करनी है, थोड़े समय बाद बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी भी करनी होगी, और इस बीच में इलेवेंथ के उन पोर्शंस के ऊपर भी ध्यान देना है जो आपके कमज़ोर रह गए या छूट गए हैं। तो आपको खुद से एक असेसमेंट लेना पड़ेगा कि मेरे पास इतने महीने इतने दिन का समय है और इस समय में मैं इलेवेंथ क्लास के इन टॉपिक्स के लिए इतना टाइम दे सकता हूँ, इतने दिन या इतने घंटे या इतने हफ्ते दे सकता हूँ। तो आपके पास जो चीज़ लिमिटेड है वो है टाइम, इस बात को कभी मत भूलना। उस लिमिटेड टाइम में तुम क्या कर सकते हो। तुम्हारे पास, आपने लिखा कि मेरे पास बहुत सारा मटेरियल है, तो तुम शायद सारा मटेरियल अगर करने की कोशिश करोगे तो गड़बड़ कर दोगे, कुछ भी नहीं कर पाओगे, और ध्यान से नहीं करोगे, जल्दबाजी में करोगे। तो बेहतर होगा कि आप अपने मटेरियल को सॉर्ट आउट करो। आपके पास जितने मटेरियल हैं उसमें से एक मटेरियल हर सब्जेक्ट में एट द मैक्स दो, उसको सॉर्ट आउट कर लो कि मैं पहले इसी को करूँगा, ठीक है, और उसको आराम से करो। उसमें भी हो सके तो क्वेश्चंस को सॉर्ट आउट कर लो कि मैं इस बुक के सारे क्वेश्चन नहीं, आधे ही क्वेश्चन बनाऊंगा, ऑड नंबर क्वेश्चन बनाऊंगा, या लेवल वन टू थ्री दिए हैं तो लेवल वन ही बनाऊंगा, कुछ भी ऐसा। आप अपने मन से सोच करके कितना आपके पास समय अवेलेबल है उसके अकॉर्डिंग आप डिसीजन लो और एक टाइम असाइन करो कि इस चैप्टर के लिए मेरे पास इतना टाइम है।
और फिर उस टाइम में आई रिपीट लिमिटेड रिसोर्सेज, बहुत लिमिटेड रिसोर्सेज को यूज़ करके पहले उसको करो। फिर आगे चल के तुम्हें कभी अगर लगता है कि मेरे पास समय है, एक दिन और मैं इसको दे सकता हूँ, तब ठीक है, तुम्हारे पास जो दूसरे रिसोर्स हैं उनसे कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो, उनसे कुछ नए कॉन्सेप्ट सीखने की कोशिश कर सकते हो। पर सबसे पहली चीज़ जो तुम्हें करनी है कि वो अपने टाइम को असेस करके मटेरियल को शॉर्ट करो कि भाई इतने टाइम में मैं इतना ही कर पाऊँगा। उतना टाइम अगर तुमने असाइन किया, मान लो कि तुम्हारे पास सात दिन का समय है वेब मोशन के लिए फॉर एग्जांपल, तो उतने टाइम में तुमने जितना वेब मोशन पढ़ लिया पढ़ लिया, <laughs> उसके बाद वेब मोशन को भूल जाओ। अब दोबारा कभी टाइम मिलेगा एक दिन तो और उस पर कुछ क्वेश्चन करेंगे, कुछ टेस्ट वगैरह में प्रैक्टिस करने को क्वेश्चन मिल जाएंगे, वहाँ करेंगे, कभी कोई फ्रेंड से डिस्कशन होगा वहाँ कुछ सीख लेंगे, वो अलग चीज़ है। पर एक चैप्टर को लेके हम बैठे नहीं रह सकते पंद्रह बीस पच्चीस दिन तक, तो बाकी ट्वेल्थ के भी चैप्टर आपके छूट जाएंगे, इस बात का ध्यान दीजिए। कंसंट्रेशन लैप्स की भी वजह मुझे लगता है कहीं ना कहीं यही है, एनजाइटी। आपके पास अगर बहुत सारे मटेरियल होते हैं, बहुत सारे रिसोर्सेज होते हैं और आप सबको पूरा करने की कोशिश करते हो तो नेचुरली आप नहीं कर पाते हो, वो तो है ह्यूमन ही। तो वो एनजाइटी का कारण बनता है और उसकी वजह से आपका कंसंट्रेशन लैप्स होता है। आप जल्दबाजी के चक्कर में एक क्वेश्चन को जितना समय देना चाहिए, जिस बारीकी से सोचना चाहिए, वो ना सोचते हो ना समय देते हो। इस वजह से ही मैक्सिमम स्टूडेंट सफ़र करते हैं। तो अगर आप ट्वेल्थ क्लास में भी पढ़ाई में अपने मटेरियल को शॉर्ट कर लो कि नहीं मैं सिर्फ इसी पे अभी स्टिक करता हूँ, ये होने के बाद अब मैं दूसरे मटेरियल के ऊपर जाऊँगा, तो मुझे लगता है आप अपने आप को थोड़ा रिलैक्स कर पाओगे। आप रिलैक्स फील करोगे कि चलो यार अब काम मेरा कम हुआ, इतना ही करना है। तो आप एक क्वेश्चन को तसल्ली से पढ़ोगे, उसको समय दोगे और उस पर सोचोगे भी ज़रूरत पड़ने पे, तो आपकी एनजाइटी कम होगी और आपका जो कंसंट्रेशन ख़राब होने वाली समस्या है ये भी काफ़ी हद तक दूर होगी, ऐसा मुझे लगता है। तो यही मेरी सलाह रहेगी आप ऐसे सभी बच्चों के लिए जिनको Backlog की समस्या है और काफ़ी एंक्सियस रहते हैं कि मेरे दोस्तों ने ये कर लिया, वो बुक भी कर ली, इतने सारे क्वेश्चन बना लिए, मैंने नहीं बनाया है। ये फीलिंग को आपको कहीं ना कहीं त्यागना पड़ेगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम ये झूठ होता है। अगर सभी बच्चे इतनी बुक बना बना के समझ जाते जितना वो आपको बताते हैं, तो फिर iit का कट ऑफ तीस पैंतीस परसेंट नहीं जाता भाई, फिर कट ऑफ एट्टी नाइन्टी परसेंट जाता। तो ये सच नहीं है, एक एक चीज़ बहुत मुश्किल है और आप बच्चे उसको बहुत प्रयास से सीख पाते हो। टॉप के दस बीस बच्चों को छोड़ दें तो बाकी लोगों को बहुत प्रयास करना पड़ता है उन चीज़ों को सीखने के लिए। तो समय दीजिए चीज़ों को, लिमिटेड स्टडी मटेरियल को यूज़ कीजिए, सही मटेरियल को यूज़ कीजिए, आप ज़रूर पाएंगे कि आपकी स्थिति में सुधार हो रहा है। चलिए गुड बाय, मिलते हैं अगले एपिसोड में किसी और बच्चे के किसी और समस्या के साथ।